आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप व्हाट्सएप में अपने कॉन्टैक्ट रिफ़्रेश कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके से शो हो रहा है, Please Try Again Later. तो इसे ठीक कैसे करें, तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए, उसके बाद नीचे आइए, नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। जैसे कि हमारे फ़ोन में मैनेज ऐप्स आ रहा है तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब उसके बाद नीचे आइए, नीचे आने के बाद यहाँ पे इस तरीके से आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहीं पे नीचे आकर व्हाट्सएप आएगा कुछ इस तरीके से, तो व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। और यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, व्हाट्सएप के आइकन पे लॉन्ग प्रेस करिए, दो से तीन सेकंड इस पे क्लिक करके रखिए। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, इस पे क्लिक करिए। तो इस तरीके से यहाँ पे आप आ सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए और ओके करिए। उसके बाद ऐप परमिशन आएगा या फिर परमिशंस आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर अलाउड आएगा और नीचे आकर not allowed आएगा। यहाँ पे अगर not allowed में कॉन्टैक्ट आ रहा है तो इस पर क्लिक करिए, अलाउ आएगा ऊपर, अलाउ पे क्लिक करिए। अलाउ करने के बाद बैक आइए और उसके बाद यहाँ से बाहर आकर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करें, यानी कि फ़ोन को बंद करके चालू करें। और उसके बाद व्हाट्सअप ओपन करिए और चेक करिए। अब कॉन्टैक्ट रिफ़्रेश करने पर ये शो नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।